हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल की अप सक्सेस में दोस्तों 21 फरवरी को आप लोग का इंगलिस का ग्याम होने वाला है तो हम कुछ भी भी अब्जेक्टिव क्वेशन को सेलेक्ट किये हैं और यहां से हंड़ेट परसेंट हम दावा पिस फोर लिभी जो चैप्टर का नाम है वो जो है वो किसने लिखा het या पसे स्ट्छण पूछ रहा है तो पहला पीछ सबसे पहले आप लोग क्या किजिए कि राइटर नेम इसमें पूरा का पूरा पूरा राइटर नेम है ठीक है इसको वीडियो के ध्यान से देखिएगा पूछेगा एक्जाम में इंगलिज में हो सकता है मिलान करने के लिए पूछते हैं तो आप लोग स्किप नहीं किजिएगा हम सारा का सारा जितना भी लेखक है उसका हम यहाँ पर बताने वाले हैं देखते हैं क्वेश्चन नबर की और अपका कि आर्सी अटिंशन वाज ए ठ तूम क्या थे हैं ? तो the option नॉम्लम्इमें अमेरिकन नॉएिस्ट ब्रीतिस नॉए फ्रेंच से पीशज भूल ये तो आपका बिल्कुल कारेक्ट एंट सर रोजाएा है तुली हुआ जली है ।कonne क्या है अंब वीडियो में बने रहेगा और ध्यान से वीडियो को देखिएगा और एके करके आप अगर हो सके तो आप लोग कोपी पे इसको नोट्स भी कर लिजिएगा चलिए नेक्क वेचन देखिएगा क्वेचन नमर थर्ड हुवाज चीटिंग दा कॉर्ण मर्चेंट ठीक है नेफ्यू जो है वो इसका हुवाज चीटिंग दा कॉर्ण मर्चेंट हीज नेफ्यू ऑप्सन नमबर भी इसका बिल्कुल करेक्ट अंसर हो जाएगा ठीक है चलिए बढ़ते क्वेचन नमर चौथा चाल नमर क्वेचन में हाव मेनी गर्ल्स वेर देर इन दा फील्म में कि फील्म में कितने लड़कियां थी आपसे क्वेचन पूछ रहा है उपसने में टू अप्शन भी में थ्री उपसन सी में फॉर ऑपसन डी में फाइव तो फोर का प्वेसंट नमर आपका पी सही एंसर हो जाए ने कि तीन लड़किया थी फिल्म में ठीक है तीरी लड़किया तो option number B आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा एके को अपने कोपी में उतारते चलिएगा ठीक है चलिए question number 5 अगला question है Who is the author of Me and the Ecology Wheat? Me and the Ecology Wheat का जो author है उसका लेखक जो है वो कौन है option number A में है आपका John Hutchinson option B में है John Lugshu option C में है Tony Morrison option D में है none of these तो option number B इसका बिल्कुल correct answer हो जागा 5 option number B John Lugshu ठीक है John Lugshmi Sade होगा ठीक है इसका एक बार देख लिए आप लोग किताब में लेकिन option number B आपका सही है John करके कुछ नाम है इसका आपर गलत type हो गया है John करके इसका कुछ नाम है question number B आपका सही answer हो जाएगा चले question number 6 देखते हैं which route does the author follow which route does the author follow यानि कि कौनचा जो है रूट जो है author follow करता है option A में है physical route option B में है communication route option C है paper route option D में है none of these तो 6 का आपका option number C सही हो जाएगा paper route ठीक है 6 का option C हो जाएगा सही paper route जाएगा वो follow करता है author चले यह बने रहेगा इससी तरह से अगला question देखेगा question number 7 question number 7 है what type of pollution is created by compost according compost according Mr. William what type of pollution is created by compost according Mr. William मतलब Mr. William के अनुसार जो है किस परकार का pollution compost द्वारा मतलब उत्पन किया गया है option A में है air pollution option B में है nose pollution option C में noise pollution option D में none of these तो इसका हो जाएगा noise pollution 7 का option number C आपका बिलकूर character answer हो जाएगा noise pollution तो option number C आप लोग याद कर लिजेगा noise pollution होगा Mr. William के अनुसार जो है किस परकार का pollution फ़लाया जा रहा था compost के द्वारा वो noise pollution फ़लाया जा रहा था चलिए बढ़ता है अगला question की और next question है what did the author do for environment यानि कि परियावरन के लिए author ने क्या किया ठीक है परियावरन के लिए author ने क्या किया option A में है doing plantation option B में है avoiding follow son option C में है by awaring people option D में none of these तो आठ का option number C आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा by awaring people ठीक है option number C सही answer हो जाएगा by awaring people चलिए अगला question देखेगा question number 9 who has written गिल्लू गिल्लू का लेखा कौन है ठीक है गिल्लू चैप्टर है गिल्लू का लेखा कौन है यह उमीद करते हैं आप सभी को पता होगा अगर पता नहीं होगा तो देख लिजे ध्यान से option A में है महादेवी वर्मा option B में है option C में है महादेवी वर्मा हम बार बार एक चीज़ को बोल रहे हैं कि आप लोग पाठ वाला और लेखा का नाम याद कर लिजिएगा objective में भी पूछेगा और मिलान करने के लिए भी पूछ सकता है ठीक है तो इसमें पूरा लेखा का नाम बता दिये हैं चलिए बढ़ते हैं अगला question गिल्लू फेवरेट फूट गिल्लू का जो फेवरेट भोजन था वो क्या था राइस था ब्रेड था काजू था जाम था तो इसका सही एंसर हो जागा काजू ठीक है गिल्लू का फेवरेट भोजन क्या था ठीक है? महादेवी वर्मा को कीस अवाड से नौजा गया कि कौन सावाड इनको मिला? Option ए में है मांगल परसाथ प्राइज Option B में है भारत भारती Option C में पद में भोसन Option D में है ओल आफ देज 13 का इसमें से Option नमबर आपका D बिलकूल सही अंसर हो जाएगा all of these यानि कि तीनो जो प्राइज है ये तीनो प्राइज महादेवी वर्मा को मिल गया था ठीक है तीनो प्राइज जो है अवार्ड मिल चुका था महादेवी वर्मा को इसलिए गारा का option number D आपका बिल्कुल सही answer हो जाएगा चलिए बढ़ ये अगला question देखते हैं बारा number question क्या कहा रहा है कि which of the following name was given to the squirrel ठीक है which of the following name was given to the squirrel squirrel के लिए जो है एक दूसरा नाम क्याद दिया गया ठीक है यही आप सक question पूछ रहा है option A में है गौटी option B में है गिल option C में है गिल्लो option D में है गिल्ला तो बारा का option number C आपका सही हो जाएगा गिल्लू ठीक है option number C आपका बिल्कुल character answer हो जाएगा गिल्लू ठीक है गिल्लू आपका सही answer हो जाएगा चलिए देखते है question number 13 question number 13 में क्या कर रहा है who is the author of what is wrong with Indian film ठीक है इंडियन फिल्म के साथ जो गलत हुआ उसका जो लेखक है वो कौन है ठीक है उसका जो लेखक है वो कौन है सत्य जीत रहा है option B में महादेवी वर्मा option C बिद्याफती option D में पुरान सी ठीक है तो तेरा का option number A सही हो जाएगा सत्य जीत रहा है जो है वो इंडियन फिल्म का लेखक है ठीक है इस वा आप लोग नोट्स कर लिजे कोपी में ठीक है न एक एदम हंड़ेट परसेंट हम गारंटी बोलने है कि वाला question आएगा ही आएगा इंडियन फिल्म का लेखक कौन है तो सत्य जीत रहा है आप लोग टीक लगा दीजेगा ठीक है चलिए बढ़ते अगला question की और question number 14 देखिए in which year the first future film of Indian was performed बड़ा है कि किस वर्स जो first future film of Indian भारत का जो पहला future film था वो perform किया गया था option number A में है 1913 option B है 1925 option C है 1935 option D है 1947 तो 14 का option number A आप भूलिया गा नहीं 1913 में पहला future film भारत में perform किया गया था 1913 में पहला future film को perform किया था ठीक है इसी तरह का एक और question है जब future film का है ठीक है ना पहले एक और question को हम solve कर देते हैं तो इसका option number क्या हो जाएगा यह हो जाएगा ठीक है 1913 हो जाएगा चलिए question number अगला क्या है 15 नमर question में देखिएगा ठीक है 14 और 15 थोड़ा सा ध्यान से देख लिजिएगा पंदर नमर question क्या है in which year the first short film was produced in India ठीक है किस वर्स जो है short film पहली short film भारत की पहली short film इंडिया में produce किया गया था जब सौट फिल्म की बात करें ठीक है जब सौट फिल्म की बात करें फर्स्ट सौट फिल्म का बात करें तो कब किया गया था फर्स्ट सौट फिल्म का बात करें तो कब प्रोड्यूस किया गया था जैकिन यहीं अगर फर्स्ट फ्यूचर फिल्म की बात करें फर्स्ट फिल्म की ब तो हो सके तो आप लग नोट्स में लिख लीज़े ठीक है चलिए अगला question क्यों बढ़ते हैं next question है what does the word mysterious means mysterious का मतलब क्या होगा उसका अर्थ क्या होगा mysterious का अर्थ जो है वो secret होगा impossible to understand होगा option c में है hidden facts होगा option d में none of these तो 16 का आपका option number b सही हो जाएगा यानि कि impossible to understand mysterious का अर्थ क्या है impossible to understand इसका अर्थ है तो 16 का option number b आपका सही हो जाएगा question number 17 देखिएगा who is the author of the article acceptance speech acceptance speech का जो है acceptance speech article का जो है वो लेखा कौन है यह आप से पूछ रहा question में acceptance speech का जो है article का जो है वो लेखा कौन है option a में है option b में है कुस्वांसी option c में है आर्ची हर्टिंसन option d में है रोहिंतन मिस्त्री ठीक है तो 17 का आपका option number a हो जाएगा आंग सान सूकी ठीक है option number a आंग सान सूकी तो 17 का option number a आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा acceptance speech का लेखा कौन है आंग सान सूकी ठीक है इसको भुलियक नहीं याद कर लेजे notes copy में लिख लेजे इसको आटरा नमर क्वेशन देखेगा who received the nobel prize awarded to आंग सान सूकी जब आंग सान सूकी को एक nobel prize मिला था तो उस nobel prize को received करने वाला प्राप्त करने वाला कौन था ये आपसे question पूछ रहा है her son option A में क्या है her son option B में है her sister option C में है her mother option D में है her daughter तो आठरा का option number A आपका सही हो जायागा her son ठीक है her son यारी उसका जो पूत्र था आंग सान सूकी का पूत्र था वही उसका nobel prize को received किया था चलिए question number 19 में देखते है which are the following country do आंग सान सूकी विलोंग आंग सान सूकी जो है किस country से विलोंग करते थे ठीक है आंग सान सूकी जो है किस country से विलोंग करते थे तो इसका option देख लिजिए option है Bangladesh, म्यांग मार, मलेसिया, इंडोनेसिया तो इसका सही answer हो जाएगा म्यांग मार ठीक है सही answer क्या हो जाएगा म्यांग मार यानि कि option number B आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा option number B यानि म्यांग मार चले बाढ़ते है question number 20 की और 20 number question देखेगा when was आंग सान सूकी बोन आंग सान सूकी का जन्म कब हुआ था ठीक है ये भी बहुत important question है objective question में ये पूछ देगा आपसे कि आंग सान सूकी का जन्म जो है वो कब हुआ था तो 20 का option देखे लिए जी पहले है option A में 19 जून 1945 को 21 जूलाई 1944 को 8 नुमंबर 1948 को 25 सिप्टमबर 1946 को तो 20 का आपका option नुमंबर A सही हो जाएगा 29 जून 1945 को जो है आंग सान सूकी का जन्म हुआ था ठीक है आंग सान सूकी का जन्म कब हुआ था 19 जून 1945 को इसका जन्म हुआ था बढ़ते question नूमर 21 की और 21 नूमर question में क्या है What is the name of the political party headed by तरहे रिकात पांग सान सूकी की दोरा को प्लेटकल içinde जाता था ठीक है न उस पॉक्ष पा इंट का है ठीक है त व साय आप already का जो नाम है उस сам प्लेटकल पार्ठी का नाम किया था ठीक है निम आपव दिंल पार्टी अपको नैंब बता नहें कि कि पार्टी सूंपिए करेंगा सिंपि Самमेन क्युम्र तो God कि एपाशनल इंकरेसी में मैं नेलावारलिंक सी अफोटे लिग foregy धी थे आंगशन सूंस हो जाएगा यह नेward कि नेस्टाहट सूंस कि पुलेटिकल पार्टी का जो नाम था पॉलिट को पार्टी का नाम क्या था तो नेशनल लीग फोर डेमोक्रेसी टीक लगा दीजेगा आप लोग चलिए बढ़ते क्वेच्चन नमर 22 की और 22 क्वेच्चन में देखेगा क्या है तो 22 का आपका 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 बिल्कुल सही हो जागा निकि टोनी मौरिसन है ठीक है ओप्सन नमर सी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा वान्स अपान एटाइम का लेखा कहा है टोनी मौरिसन इसको नोट्स कर लिजिए आप नोट्स कोपी में इसको अवास से लिख लिजिएगा प्राप्त करने वाली प्राथम ब्लैक वोमेन ब्लैक वोमेन कौन थी तौनी मौरिसन यानिके आपका सही एंसर हो जाएगा तौनी मौरिसन जो वह फर्स्ट नोबेल प्राइज प्राथ करने वाले थी ब्लैक वोमें ठीक है चलिए बढ़ते हैं लेकिन बुद्धी मान थी तो वाइज हो जाएगा इसका अबसे नंबर क्या होगा ठीक आप्शन नमबर बीपे टीक लगा दिजे सही हो जाया चलिए क्वेचन नमर पचीस में वीचोडी फॉलोइंग इस डर्री रिसेंट नोवल आप टोनी मौरिसन टोनी मौरिसन का जो नोवेल प्राइज मिला था उस नोवेल प्राइज का था टो है चले है च्वेशन नमर 26 देख लेते हैं और दिस अबिलीटी वाट डिस अबिलीटी टीड दा वोमेन एव यह जो ऑमेन उस अउरत को था वो किस तरह समतल वो डिस अबिलीटी थी फेटने अबल टु मॉव ब्लांड नेस कुल नोट तक इसमें तो वो क्या थी ब्लांड ने थी ब्लाइडनेस औरत थी ठीक है तो सी आपका ऑप्सन नमर सी बिल्कुल सही जवाँ हो जाएगा चलिए सदाइस नमर क्वेश्चन है नमर अथाज देखेगा हुवेर ऑस सेक्स और हुण्स विएर सेक्स एंडर हुण्स जो है वो कौन थे साफ एड हो दो है घ्रीक ट्राइब ऍपे रिट लगा देगा टीचीन नमर नंटीस में हुमायू कबीर वाज famous, हुमायू कबीर जो थे, वो क्या थे, poet, novelist, political thigner थे तो यह तीनों थे, ठीक है न, हुमायू कबीर क्या थे, poet भी थे, novelist भी थे, and political thigner भी थे, यानि कि all of these, इसका बिलकुल सही जभाब हो जाएगा, option number d, ठीक है, जो थे, वो poet भी थे, novelist भी थे, and political thigner भी थे तो इसका हो जागा all of these यानि कि इन में से सभी चले बढ़ते क्वेश्चन नमर तीस की और तीस नमर क्वेश्चन में देखिएगा इन दिस लेशन दा ऑथर गिप्स और इंडिया खाली स्थान यहां पर इस खाली स्थान पर आप लोगों को भढ़ना है एंड सिविला जैसे ने कि नागरिक्ता और कल्चर पर दिखा रहा ठीक है तो अगर वीडियो आप लोगों को यूजफूल लगे तो कोमेंट कर दीजेगा और लाइक करना ना भूले और जो भी मेरे चैनल पर नए है तो सब्स्राइब कर लिजिए और अपने दोस्तों के पास सेर कर तो इंग्लिस का एक्जाम है ठीक है यह फर्स सेटिंग और सेगंड सेटिंग दोनों के लिए बहुत ही उपयोगी है वीवी आई अब्जेक्टिव क्वेचन हमने सेलेट कर रिया करके दिया था ठीक है तो आज के लिए इतना ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में